अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब। कोविड नाइन्टीन के बारे में कुछ ज़रूरी अपडेट शेयर करनी इस वीडियो में, इसलिए वीडियो को मैं अभी शूट कर रहा हूँ। देखिए, इंडिया में आज High लेवल की मीटिंग हुई। उस मीटिंग में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने कुछ अहम बातें बताई हैं, वो भी इस वीडियो में शेयर करूँगा। उससे पहले कोविड नाइन्टीन का जो ताज़ा अपडेट है वो शेयर कर देता हूँ। देखिए, चाइना में अचानक से नया वेरिएंट मिला, जिसके वजह से पूरी दुनिया एक बार फिर से दहशत में आ गई। डब्ल्यू एच ओ का ये मानना है कि चाइना अपना आंकड़ा जो है छिपा के बता रहा, कम बता रहा, वहाँ पे हालत इससे भी ज़्यादा ख़राब है। दूसरा चीज़, इंडिया में ताजमहल अभी कोई भी देखने के लिए आएगा विदेश से, फॉरेन कोई भी टूरिस्ट लोग आएंगे, उनको पहले प्री टेस्ट कराना कोविड का मैंडेटरी कहा गया है। बिना टेस्ट का कोई भी अभी ताजमहल विज़िट करने नहीं जा सकता। वहाँ पे बहुत सारे विदेशी लोग आते हैं देखने के लिए। और नया वेरिएंट इंडिया में भी तीन मिला, गुजरात में दो और उड़ीसा में एक मिला। हालांकि ये तीनों ही पेशेंट जो है ठीक हो गए, किसी को जान का कोई नुकसान हुआ नहीं, लेकिन अलर्ट रहना चाहती है भारतीय सरकार। इसके बाद अभी देखिए, लोगों में एक डर है कि कोविड नाइन्टीन का नया ट्रैवल रूल क्या रहेगा, फिर से पहले जैसा PCR, एयर सुविधा, फ्लाइट रिस्ट्रिक्शन, ये सब तो नहीं होगा। तो देखिए, अभी तक ऐसा कुछ हुआ नहीं है, फ्लाइट्स चल रहा है, एयर सुविधा भी स्टार्ट हुआ नहीं है। कुछ महीना पहले ही बंद किया भारत सरकार ने, जो हम लोग आने से पहले भरते थे, एयर सुविधा का रजिस्ट्रेशन करते थे, अपना डिटेल डालते थे फ़्लाइट का, खुद का, ताकि अगर कोई कोविड पॉजिटिव होता था तो उनको ट्रैक कर सके भारत सरकार। तो ये फ़िलहाल अभी भी बंद है, लेकिन अगर केसेस इसी तरह बढ़ता रहा तो हो सकता है ये फिर से शुरू हो जाए। ये कुछ न्यूज़ अखबार में ख़बर आ रही है। इसके बाद PCR टेस्ट, PCR टेस्ट अभी भी किसी को कराने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आज जो मीटिंग हुई उसमें प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने ये कहा कि अगर स्टेट गवर्नमेंट को लगता है कि PCR चाहिए कराना इंटरनेशनल पैसेंजर्स को, तो फिर PCR टेस्ट कराना पड़ सकता है। बहरहाल अभी ये कहा गया है 24 दिसंबर से इंटरनेशनल पैसेंजर्स को रैंडमली दो परसेंट PCR टेस्ट कराना पड़ेगा। ये ठीक उसी तरह जैसे बीच में हो रहा था, फ्लाइट में रहेगा कोई भी रैंडम सौ में से दो पैसेंजर को पकड़ लेंगे वो लोग, बोलेंगे भाई PCR टेस्ट कराओ। अगर उनमें से कोई पॉजिटिव रहता है तो फिर बाकी लोगों को भी ट्रैक किया जाएगा, और अगर पॉजिटिव नहीं होता तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, अभी कोई भी इंटरनेशनल पैसेंजर इंडिया आएगा चौबीस तारीख से दो परसेंट रेंडमली किया जाएगा। इसमें आप भी हो सकते हैं, कोई और भी हो सकता है। अब देखिएगा, खबर ये भी आ रहा है कि 2023 में लॉकडाउन लग जाएगा। नहीं, ऐसा कोई खबर अभी तक आया नहीं है, ये मीडिया वाले अपने तरफ से बना रहे हैं, ऑफिशियली ऐसा कुछ भी कहा नहीं गया है। लेकिन आज जो मीटिंग हुआ हाई लेवल का, उसमें नरेंद्र मोदी जी ने ये कहा कि जितने भी दुकानदार हैं या फिर स्टेट गवर्नमेंट है वो सीरियस रहे, स्ट्रिक्ट रहे, कोविड नाइन्टीन को लेकर हल्के में ना रहे। कोविड को लेके जितना भी इंफ्रास्ट्रक्चर बनाए गए थे वो सबको ध्यान में रखना है, जितना भी हॉस्पिटल बना था वो सब तैयार है या नहीं, ये सब चीज़ पूछा गया। इसके अलावा मास्क, जितना भी इंडोर प्लेस है जहाँ भीड़ भाड़ होगा वहाँ पे मास्क लगाना मैंडेटरी होगा। अब देखिए, कुछ एक्सपर्ट का ये भी कहना है कि भारत में चाइना जैसा हाल नहीं होगा। इसके पीछे वजह ये है, भारत का जो वैक्सीन है कोविशील्ड, वो ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, ज़्यादा ताकतवर हम कह सकते हैं चाइना का जो वैक्सीन है उससे। इसके अलावा कहा गया है जितने भी लोग हैं उनको वैक्सीन लेना ज़रूरी है, जिसने भी जो डोज पूरा नहीं किया वो डोज को पूरा करते रहें। बूढ़े लोग जो हैं उनको बूस्टर डोज के लिए कहा गया है, जिन्होंने भी सेकेंड डोज या फर्स्ट डोज लेके बाकी डोज नहीं लिया है वो बाकी का डोज कंप्लीट कर लीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह देखिए, मेरा भी थर्ड डोज के बाद लगभग नौ महीना पार हो गया था, फोर्थ डोज मैंने नहीं लिया था, लेकिन छुट्टी जब मैं आ रहा था तो मैंने सोचा नहीं मैं ले लेता हूँ। अल्लाह का शुक्र है, अभी देखिए कोविड नाइन्टीन का फिर से केस बढ़ रहा, नहीं लेते तो मैं भी इम्यून नहीं कहलाता, तो फोर डोज मैं ले गया हूँ अल्हम्दुलिल्लाह सऊदी से। इसके बाद देखिए इंडिया में भी कुछ स्टेट में कड़ाई जो है स्टार्ट हो गया। कर्नाटका गवर्नमेंट ने ये कहा है कि जिनको भी फ्लू जैसा सिम्टम्स रहेगा उनको प्री टेस्ट करना पड़ेगा, तभी वो फ्लाइट में जा सकते हैं, भीड़ भाड़ एरिया में जा सकते हैं। वहीं पे राजस्थान सरकार ने भी कह दिया है कि वो अब स्क्रीनिंग स्टार्ट कर देंगे। तो दोस्तों ये था कोविड नाइन्टीन को लेके अपडेट, जितना भी अपडेट था अभी तक का मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किया। वीडियो को शेयर करके अपने दोस्तों को भी ज़रूर बताइए, पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। कोविड नाइन्टीन का वैक्सीन का जितना भी डोज है उसको पूरा करके रखिए, इंशाल्लाह ट्रैवल को लेके कोई दिक्कत नहीं होगा। मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिए अपना। Thank you so much for watching.